हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आपके b.com फिफ्थ सेमेस्टर की स्टडी कैसी चल रही है? अच्छी चल रही होगी होपफुली। काफ़ी सारे बच्चों का जो मैं सेमेस्टर की मैं बात करूं तो एक सब्जेक्ट मैं ले रहा हूं यहाँ पे आपके सेमेस्टर फाइव के अंदर, और सब्जेक्ट का नाम है financial management. और काफ़ी सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे उसको देख भी रहे हैं और अप्रिशिएट भी कर रहे हैं। देखिए, आप लोगों का इतना ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे ऊपर आ गया है कि मुझे सारी चीज़ें मैंने सोचा है कि आपको करवाई जाए और अच्छे तरीके से कराई जाए। फोर्थ सेमेस्टर आप लोगों ने मेरे से पढ़ा और फिफ्थ सेमेस्टर भी मैं आपके साथ हूँ, लेकिन अब फोर्थ और फिफ्थ के अंदर जैसे मैंने कहा था, फोर्थ सेमेस्टर के अंदर मैं काफ़ी परेशान हुआ, मेरे पास इतने डिजिटल बोर्ड नहीं था, नॉर्मल वाइट बोर्ड पे पढ़ा रहा था और वहाँ पे भी मैंने पूरी कोशिश करी कि आपको अच्छे से कंटेंट डिलीवर किया जाए, तो मैं नॉर्मल वाइट बोर्ड पे पढ़ा रहा था। धीरे धीरे करके कुछ मेरी ऑफलाइन क्लासेस भी रखती, तो जो भी सेविंग थी मेरी मैंने वो चीज़ें लगाई। लगाने के बाद एक स्मार्ट बोर्ड मैंने लिया है जिसके ऊपर मैं बच्चों का एक ही क्वेश्चन था, मैं समझ समझ के मैं जवाब नहीं दे रहा था, लेकिन मुझे पता था ये बच्चों का पेन है, और उस पेन को समझते हुए बच्चों का क्या था कि सर आप क्वेश्चंस को यहाँ क्यों नहीं डिस्प्ले कर रहे हैं, आप जो पढ़ा रहे हैं वो सारी चीज़ें समझ में आ रही है, लेकिन क्वेश्चंस को दिखाइए तब हम समझ पाएंगे, जो कि बहुत सारे ढेरों कमेंट में भी देखेंगे, पिछले वीडियो में आपको मिलेगा, आपको समझ में सब कुछ आ रहा है लेकिन क्वेश्चन का नहीं पता चल पा रहा। फाइनें और मैं मेनली मैं बच्चों को कहता भी था कि मैं बुक प्रेफर कर रहा हूँ जो डीयू के अंदर, तो काफ़ी सारे बच्चे वो बुक भी अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे। अब फिर से अगेन वही कि सर बच्चों की कैपेसिटी क्या है, उनके फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, ये मैं नहीं जानता। उसके लिए दस रुपये भी बहुत ज़्यादा कॉस्टली है और उसके लिए दस हज़ार भी बहुत कम कॉस्टली है, उसके अकॉर्डिंग है। तो मैंने क्या करा, एफएम के आपका मेरा टारगेट था कि मैं इस बार सभी को बुक प्रोवाइड कर दूं, बुक प्रोवाइड करूं, लेकिन बुक प्रोवाइड करने में थोड़ा थोड़ा डिले होते जा रहा है और डिले होते होते कहीं मैं ऐसा सोच रहा हूँ, मैं थोड़ा सा मैं स्केयर्ड हो गया कि बुक के अंदर ना बहुत सारा काम होता है, जैसे कि पहले पूरे क्वेश्चन डिजाइन होंगे, क्वेश्चन डिजाइन होने के बाद फिर उसको टाइपिंग होगा, टाइपिंग के बाद एडिटिंग होगा, एडिटिंग के बाद फिर प्रूफिंग होगा, प्रूफिंग के बाद मेरे पास आएगा, फिर मैं दो बार चेक करूंगा। इसमें it is take time process, मैं ऐसा तो कर नहीं सकता मैं क्लासेस बंद करके सारी चीज़ें इसमें लग जाऊं, तो टाइम लग रहा है। नेक्स्ट ईयर वाले बच्चों के लिए मैं इस साल पूरा तैयार कर लूंगा एकदम से सारी चीज़ों को, और नेक्स्ट ईयर वाले बच्चों के लिए डेफिनेटली बुक अवेलेबल हो जाएगी मार्केट के अंदर, आपके नियर बाई शॉप पे भी मिलने लग जाएगी। सर फिर हम कैसे पढ़ेंगे जो बच्चे यूट्यूब पे हैं? आप देखिए यूट्यूब पे जो बच्चे हैं, हमारे दो तरीके की क्लासेस चलती है। एक लाइव क्लास है जिसके अंदर हमारे पास यूट्यूब पे बच्चे जुड़े हुए हैं, इसका प्राइस भी काफ़ी नॉमिनल है। फिर से मैं कहूँगा कम प्राइस मैं डिसाइड कर ही नहीं सकता, मैंने वहां पे price seven double nine rupees रखा हुआ है और eight double nine rupees honours और प्रोग्राम। ये सर पूरे साल की फीस है, ये पूरे कोर्स की फीस है, ये दिसंबर तक की फीस है, ये एक सब्जेक्ट की फीस है जो लाइव क्लास के अंदर इंटरेक्टिवली मेरे पास पढ़ते हैं, क्योंकि मैं साइमल्टेनियसली दो जगह पे लाइव नहीं जा सकता। जो ऑफलाइन बच्चे थे ऑफलाइन बच्चे के साथ और मैं लाइव क्लासेस लेता हूँ, उनकी ये फीस है पूरे। आप अगर फीस को टर्मली मंथली डिवाइड करते हैं तो आपको हार्डली सौ रुपये का भी फीस नहीं पड़ने वाला, सौ रुपये का अप्रॉक्स पड़ेगा, सौ सवा सौ के। लेकिन अब सर सात सौ निन्यानवे रुपये फीस तो ठीक है, कुछ बच्चे कहेंगे, कुछ कहेंगे सर सात सौ निन्यानवे कहाँ से लाएं। उन गर्ल्स को जिनके पेरेंट्स बोलते हैं नहीं पढ़ाएंगे, उन स्टूडेंट को जो बोलते हैं अब हम नहीं पढ़ पाएंगे सिर्फ और सिर्फ फीस के रीजन की वजह से, तो मेरा सिंपल एक ही बात कहना है कि सर मैंने क्या करा है, बुक्स और plus ten year, books plus ten year मैंने यहाँ पे आपके लिए, देखिए यूट्यूब पे मैं सारी वीडियो डाल रहा हूँ, लाइव नहीं ले पा रहे वो बात मैं मानता हूँ, लाइव के अलावा मैं धीरे धीरे जैसे जैसे वीडियो कन्वर्ट होता जाता है मैं यूट्यूब पे डालता जा रहा हूँ। अब मैंने ये बुक्स जो है मैंने सोचा है कि बच्चों को पीडीएफ दे दिया जाए। पीडीएफ में भी बड़ी सारी समस्या आती है, सर क्या समस्या आती है, सर कहाँ है पीडीएफ, कैसे लेंगे नहीं लेंगे। तो मैंने पीडीएफ तो मान लेते हैं बुक्स फ्री दे रहा हूँ, जो टेन ईयर है, टेन ईयर की सारी क्लासेस मैंने रिकॉर्ड करी है जल्दी जल्दी, और सारी क्लासेस तो आपको क्लासेस प्लस पीडीएफ मैंने कोशिश करी है कि आपको प्रोवाइड किया जाए एक नॉमिनल कॉस्ट पे। तो सारा पीडीएफ वगैरह टाइप कराने और आने का एक नॉमिनल सा कॉस्ट क्या होगा सर? सर नॉमिनल सा कॉस्ट है हमारा नाइन्टी नाइन रुपीज़, जिसके अंदर वीडियोस, जो बच्चा सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ में ये लेता है, यूट्यूब पे वीडियो है लेकिन अगेन फिर क्वेश्चंस का क्वेरी है, ये सिर्फ निन्यानवे रुपये, टेन ईयर का सारा सोल्यूशन मिल जाएगा उसको, और यूट्यूब पे आप क्लासेस ले ही रहे हो और जो भी क्वेश्चंस है सारा असाइनमेंट पीडीएफ मिल जाएगा आपको। तो सिर्फ एक आपके लिए आज के लिए ये था कि नाइन्टी नाइन रुपीज़ मैंने प्राइस रखा है। जिन बच्चों को लगे कि सर आप नाइन्टी नाइन भी ज़्यादा ले रहे हो, डेफिनेटली कमेंट करिए मुझे वीडियो के अंदर, और वीडियो के अंदर कमेंट करके बताइए, मैं उन बच्चों के लिए भी कुछ ना कुछ ज़रूर सोचने वाला हूँ कि क्या किया जाए। मेरे हिसाब से जो मेरी कॉस्टिंग लग रही थी, कॉस्टिंग को बस एट पार करके कि भाई आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाए, तो होता है ना free of cost, non profit organisation, मेरा कोई प्रॉफिट इंक्लूडेड नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है। वीडियो बन गई है, सर कहेंगे वीडियो बन चुकी है, पीडीएफ तो वैसे ही एक बार, तो इस पीडीएफ को बनाने में पूरा टाइम लगेगा और एक ही बार में सारा पीडीएफ नहीं मिल जाएगा, ये भी मैं बताऊं। पीडीएफ जो मिलेगा वो धीरे धीरे चैप्टर वाइज डलता जाएगा, जैसे जैसे क्लासेस आती जाएगी चैप्टर वाइज डलता जाएगा। आप टेन ईयर खरीदिए मार्केट से, टेन ईयर की पूरी वीडियो डाल दी है मैंने बना के, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो आज मुझे यही बताना था। तो सेमेस्टर फाइव की आप सभी बच्चों का जो समस्या था, जो प्रॉब्लम था, वो प्रॉब्लम मैंने सॉल्व कर दिया हो, चाहे बच्चा b.com प्रोग्राम का हो, चाहे बच्चा b.com ऑनर्स का हो, ये दोनों के लिए है। तो इसी तरीके से नेक्स्ट क्लासेस भी आती रहेगी और आप ज्वाइन होइए। और कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है।
जो बच्चे बाई करेंगे डिस्क्रिप्शन में है। फिर भी किसी बच्चे को लगता है कि सर हम अफोर्ड भी ये भी नहीं कर सकते, तो डेफिनेटली आप कांटेक्ट करिए, नीचे कॉन्टैक्ट नंबर भी गिवन है। हमारी कोशिश रहेगी कि आपको ज़रूर दिया जाए। आप पेमेंट दे रहे हैं चाहे नहीं दे रहे हैं, लेकिन आपको प्रोवाइड ज़रूर किया जाए, मेरी कोशिश यही रहेगी। और इसी तरीके से मैं आगे भी आप लोगों के लिए हेल्प के लिए तैयार रहूँगा। अभी ये है मैनेजमेंट अकाउंट अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, उसके लिए भी लेके आऊँगा। तो बस यही बताना था। Thank you so much. और फिर कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाइएगा, चेक करिएगा, नहीं आता कॉन्टैक्ट नंबर गिवन है, कॉन्टैक्ट करिए, सब कुछ अवेलेबल आपको हो जाएगा। और इस बार पिछली बार वाली गलती नहीं करना, इस बार पूरे अच्छे से कॉन्सेप्ट करके जाएंगे, इसलिए मैं स्टार्टिंग से तैयारी में लेके चल रहा हूँ। सेकेंड फेज में काफ़ी बच्चों ने दिए हैं, फिर से कहानी वही घूम फिर के आ गए, सर दस दिन में कैसे तैयारी करें, दस दिन का प्लान बताइए, कुछ इस तरीके से बताइए। तो कहानी घूम फिर के वही आ जानी है अगर आज आप इस वीडियो को और या इस स्ट्रेटेजी को इग्नोर कर देते हैं कि आज से पढ़ना है। तो thank you so much, मिलते हैं हम नेक्स्ट स्ट्रेटेजी, नेक्स्ट वीडियो और नेक्स्ट क्लास के साथ। Thank you so much.